Hi everyone, welcome to Vartalap series. तो इस सीरीज में हम डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट CUET PG से रिलेटेड अपडेट्स और कैसे आपको application form भरना है और भी जो बाकी आपके डाउट्स रहते हैं, क्वेरीज रहते हैं, उनको भी यहाँ पर जो है हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जो है आज का जो बहुत ही बड़ा डाउट है वो ये है कि मैम हमें जब application form भरना है तो किन किन चीज़ों पे ऊपर ज़्यादा फोकस करना है और कौन कौन से मिस्टेक्स जो मोस्टली लोग करते हैं उनको हम अवॉइड करें, क्योंकि जो मिस्टेक्स बाकी लोगों ने कर दी उनसे कुछ सीख लेना चाहिए हमें और उन मिस्टेक्स को हमें अवॉइड करना चाहिए, because आखिरकार ये आपके फ्यूचर का सवाल है। छोटी सी मिस्टेक आपका एडमिशन जो है कैंसिल करवा सकती है। सो, इसलिए बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और इसमें आपको जो बहुत सारी चीज़ें जो है नई सीखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर जो सबसे पहली कॉमन मिस्टेक जो लोग करते हैं वो ये है not checking the application guide on the official website. तो जब भी जो है application form निकलता है तो वहां पर एनटीए के द्वारा पूरा एक बुलेटिन भी रिलीज किया जाता है, पूरा बुलेटिन। अब उस बुलेटिन में सारी इंफॉर्मेशन होती है कि एग्जाम पैटर्न क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आ, आपका जो है कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, आपका application form कैसे भरना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, सारी चीज़ें उसमें जो है मेंशन होती है। तो एक बार जब भी आप जो है अपना फॉर्म भरा कीजिए तो उस एप्लीकेशन गाइड को एक बार नज़र से निकाल लिया कीजिए। वैसे तो हम आपके लिए उससे रिलेटेड वीडियोस लेकर आते ही रहते हैं, फिर फिर भी अपना अपने नज़रों से जो चीज़ें निकली हुई होती है वो बेटर हम ट्रस्ट कर पाते हैं, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी कॉमन मिस्टेक है। वहीं पर सेकंड मिस्टेक इज इनकम्प्लीट और इनकरेक्ट पर्सनल इंफॉर्मेशन। अगर आप अपना मोबाइल नंबर ही गलत डालोगे, अगर आप अपनी ईमेल आईडी ही गलत डालोगे, वहीं पर अगर आप अपना नाम, आ, पता, फादर्स नेम, मदर्स नेम गलत डालोगे तो आगे जाके बहुत प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे ज्यादा ये मिस्टेक जो है लोग करते हैं, पता नहीं इनकरेक्ट क्यों डाल देते हैं, जल्दीबाजी में भरते हो। तो एक और ये मिस्टेक है, मैं आगे बताऊंगी कि जल्दीबाजी नहीं करनी है, जो लास्ट डेट है वहां तक का वेट नहीं करना है, पहले ही आपको फॉर्म भर लेना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मोबाइल नंबर प्लीज ध्यान से डालिएगा और अपना डालिएगा, किसी पड़ोसी का मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी नहीं डालनी है। ईमेल आईडी अभी तक नहीं है तो प्लीज बना लीजिए। सो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दो बहुत इंपॉर्टेंट है, because जो भी अपडेट्स आएंगे आपको इन्हीं के ऊपर जो है आएंगे। वहीं पर अगर हम बात करें अगली मिस्टेक है not having the important documents handy. तो जब भी जब आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होता है तो पहले से डॉक्यूमेंट्स रखो कि जोन जोन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे उनको जो है प्रॉपर फॉर्मेट में कन्वर्ट करके रखो। जो भी आपका आधार कार्ड चाहिए होगा, आपके क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट्स, क्लास ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट्स, ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट्स, अगर आपका कोई कास्ट सर्टिफिकेट है वो वाला सर्टिफिकेट, आपकी जो फोटो है, सिग्नेचर है, इन सबको जो है पहले से रेडी रखो। इससे रिलेटेड वीडियो भी मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, अभी दो तीन दिन पहले ही आपकी वीडियो आई है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको पहले से हैंडी रखने हैं, जिससे जब आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म डालो तो आपके पास सारी चीजें रेडी हो, बस आपको अपलोड करनी है, अपलोड करनी है। और जो हमारी फोटो होती है और जो सिग्नेचर होता है उसका एक पर्टिकुलर फॉर्मेट होता है जिसमें आपको अपलोड करनी होती है, तो वो भी मैंने आपको उस पर्टिकुलर वीडियो में जो है बताया है कि कौन से फॉर्मेट में और कितने साइज की जो है आपकी फोटो और सिग्नेचर होनी चाहिए और फोटो किस टाइप की होनी चाहिए, पासपोर्ट फोटो, वो भी मैंने उस वीडियो में जो है आपको बताया है, ठीक है। तो ये भी आप मिस्टेक जो है बहुत सारे बच्चे करते हैं जिसकी वजह से लास्ट में हबड़ा दबड़ी हो जाती है।
अगली मिस्टेक है not knowing if you satisfy the eligibility and still proceed to apply. बहुत सारे बच्चे होते हैं उनको पता ही नहीं कि मैं इस कोर्स के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं, उन्हें पता ही नहीं कि अगर मुझे ये वाला एमए हिस्ट्री का कोर्स करना है तो मेरे को एच क्यू पी जीरो नाइन में एग्जाम देना पड़ेगा, उन्हें पता ही नहीं कि इतनी परसेंटेज मेरी होनी चाहिए ग्रेजुएशन में कि तब जाके मैं एलिजिबल होऊँगा। बस पेपर भर देते, एलिजिबिलिटी पता नहीं होती है। फिर बाद में जब एडमिशन लेने का टाइम होता है, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होते हैं और तब आपका एग्जाम जो है क्या, आपका जो एडमिशन है कैंसिल हो जाता है। तो आप अपने जहाँ पर भी जिस भी कोर्स में अप्लाई करना चाह रहे हो, जिस भी कॉलेज में अप्लाई करना चाह रहे हो, तो प्लीज़ आप अपनी एलिजिबिलिटी को देख लीजिए कि आप एलिजिबल हो या नहीं, कौन सा क्वेश्चन पेपर कोड में एग्जाम देना है वो भी आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है, फिर ही जो है आप आगे अप्लाई कीजिए। तो ये सारी चीजें तो पहले से ही आपको चेक कर लेनी चाहिए, ये नहीं कि application form का वेट करोगे तब चेक करोगे मैं कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में एग्जाम देने वाला हूँ, कौन से कॉलेज में एडमिशन चाहिए मुझे। ये तो आप पहले से ही चेक करके रखो ना, जिससे जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म के टाइम में आपका जो है माइंड क्लियर है कि हाँ मुझे ये करना है, कंफ्यूजन ना हो उसमें, ठीक है। वहीं पर अगली मिस्टेक जो बच्चे करते हैं, not having a clear idea of the courses. उन्हें पता ही नहीं है कि कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, कौन से कोर्स, कौन सा कोर्स कौन से कॉलेज में जो है आपको मिल जाएगा, कौन सी यूनिवर्सिटी जो है कौन सा कोर्स करवा रही है। मतलब तो इसकी वजह से बहुत सारे बच्चे मतलब लिटरली इतनी मेहनत करते हैं फिर भी उनको कॉलेज नहीं मिल पाता। तो देखो बहुत सारी चीज़ें होती है जो आपके कंट्रोल में नहीं होती। जैसे आपने पेपर दिया, पेपर अच्छा नहीं गया, ठीक है, वो भी वैसे आपके कंट्रोल में ही है, बट कोई बात नहीं, कभी कभी लक खराब होता है तो आपका जो है पेपर अच्छा नहीं गया, बट उससे एडमिशन कैंसिल हुआ तो वो अलग बात है। बट आप जब ये छोटी छोटी मिस्टेक्स करते हो और उनकी वजह से जब एडमिशन कैंसिल होता है तो ये बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा परेशान करती है चीज़ें, पूरा मोराल डाउन कर देती है। तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स जो आपके हाथ में है, जो आप अवॉइड कर सकते हो, उनको पहले से अवॉइड करके चलिए, ठीक है। वहीं पर अगर हम बात करें not choosing the CUET exam centres closest to your place, this may create problems at the last minute such as travelling to unknown location. वहीं पर होता है जब आपको जो है application form में भरना होता है कि आप एग्जाम का सेंटर कहाँ पर चाहते हैं, तो बच्चे कुछ भी सेंटर भर देते हैं, तो एंड में क्या होता है आपको दूर दूर जाना पड़ता है, फिर आप लास्ट में रश होता है, लास्ट में जो आप परेशान होते हो कि मेरा एग्जाम सेंटर तो वहां पर आया है, मैंने तो भरा ही नहीं था। ऐसा हो ही नहीं सकता आपने भरा ना हो तो आप, आपने जो भरा हो आपको ना मिला हो। यूजली एनटीए ट्राई करता है कि जो भी सारे एग्जाम सेंटर्स भरे हैं बच्चे ने अपने नियरेस्ट उनको देख, क्योंकि दो ऑप्शन देते हैं तो दो में से कोई ना कोई तो मिल ही जाता है बच्चों को। तो आप कोशिश कीजिए जल्दी फॉर्म भरिए जब भी application form आए, और अपने एग्जाम सेंटर अपना नियरेस्ट सिटी डालिए, जिससे जहाँ पर कनेक्टिविटी आसान हो आप आराम से वहां पर जो है पहुंच पाए, ठीक है। तो ये भी एक मिस्टेक करते हैं बच्चे। वहीं पर अगली है केयरलेसनेस इन एजुकेशनल डिटेल्स। जो आप एजुकेशनल डिटेल्स अपनी भरनी है क्लास टेंथ की, क्लास ट्वेल्थ की, क्लास ग्रेजुएशन की, तो उसमें कोई केयरलेसनेस नहीं भरनी है, करनी है आपको जो है जितनी आपकी परसेंटेज आई है, जो आपका रिकॉर्ड रहा है, जो भी आपसे चीज़ें मांगी गई है, उसको बहुत ज़्यादा ध्यान से भरिए। इवन जो है क्रॉस चेक कराइए अपने किसी बड़े भाई बहन से या फिर अपने फ्रेंड से, फ्रेंड्स तो अवॉइड करो, अपने मम्मी पापा से, दे नो बेटर कि आपकी क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या डिटेल्स रही है, क्या चीज़ जो आपको फॉर्म में भरनी है, तो हमेशा क्रॉस वेरीफाई जरूर कराइए सबमिट करने से पहले अपने फॉर्म को। वहीं पर अगर हम बात करें ignoring document upload guideline, so documents की जो है अपलोड करने की गाइडलाइन होती है कि जो है फोटो इतने साइज की होनी चाहिए, इस फॉर्मेट जेपीजी जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। तो आप इन गाइडलाइंस को you know ignore करते हो तो आपके डॉक्यूमेंट्स ही सबमिट नहीं होते और सोचते रहते हो डॉक्यूमेंट क्यों नहीं सबमिट हो रहा, क्यों नहीं सबमिट हो रहा, परेशान होते हो। तो आपको जो है गाइडलाइंस ध्यान से पढ़नी है कि मेरे को डॉक्यूमेंट्स जो अपलोड करने हैं, जो भी आपके क्लास टेंथ के भी अपलोड करने हैं, क्लास ट्वेल्थ के भी अपलोड करने हैं, तो एक पर्टिकुलर साइज लिमिट होती है कि इसी में अपलोड करने हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखकर जो है सारी चीज़ों को अपलोड करना है, ठीक है। वहीं पर नेक्स्ट मिस्टेक पेमेंट एरर्स। अब लास्ट में क्या होता है, जब पेमेंट करने की बारी आती है तो आप एक ही पेमेंट ऑप्शन लेकर चलते हो, बट ऐसा नहीं है, दो तीन अपने हैंडी रखो। आप डेबिट कार्ड यूज़ करो, क्रेडिट कार्ड यूज़ करो, तो उनको हैंडी रखो और कोशिश करो जो वर्किंग डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड है जिसमें आपको आप सारे पासवर्ड, ओपीडी, ओटीपी वगैरह, नंबर वगैरह आपके पास अवेलेबल है, उससे जो है पेमेंट करो। क्योंकि लास्ट में क्या होता है, पेमेंट एरर आ जाता है, पेमेंट सक्सेसफुल नहीं होती है तो दिक्कत आती है। कभी कभी पैसे कट गए बट सक्सेसफुल नहीं हुआ, तो इस तरीके से इश्यूज को बचने के लिए थोड़े से जो आप रेगुलरली जो आप डेबिट कार्ड यूज़ करते हो उनको जो है यूज़ करो। वहीं पर जब पेमेंट रिसिप्ट आ जाती है उसको भी आप स्क्रीनशॉट लेकर रखिए, डाउनलोड करके रखिए, जिससे आगे के फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए आप उनको जो है यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पर next mistake is last minute submission rush. ये तो सबसे बड़ी मिस्टेक है। लास्ट मिनट का वेट नहीं करना कि आज तो आखिरी दिन है, मैं तो आज ही फॉर्म भरूंगा, आज ही मजा आएगा। अरे लास्ट दिन पर फॉर्म भरने में क्या मजा आता है, बिल्कुल टेंशन रहती है, सर्वर जो है कभी हैंग हो गया या कुछ हो गया, फिर क्या करोगे। तो पहले से ही अपना बफर लेकर चलो, ठीक है। अपना जो है जैसी फॉर्म रिलीज होता है एक दो दिन देखो कि मेरे को क्या क्या इसमें इन्फॉर्मेशन भरनी है, फिर एक दो दिन देखकर तीसरे चौथे दिन आप अपना फॉर्म भर दीजिए, एंड के लिए आप वेट मत कीजिए। ये सबसे बड़ी मिस्टेक बच्चे करते हैं और फिर लास्ट में क्या होता है, बहुत सारी गलतियां आपसे होती है, ठीक है। तो ये थी सारी common mistakes जो कि बच्चे अक्सर करते हैं जब वो application form भरते हैं। तो अब अब आपको और कौन सी मिस्टेक, तो अब जो है हमारी वार्तालाप सीरीज को हम कंटिन्यू करते हैं। सो वार्तालाप सीरीज में मैंने आपको बोलता है जो लास्ट मेरी वीडियो थी उसके नीचे जिन बच्चों ने कमेंट किए अपने डाउट्स, मैं उनके डाउट्स अब सॉल्व करूंगी। ऐसी अगर आप चाहते हैं कि नेक्स्ट वार्तालाप की जो वीडियो आएगी उसमें आपके डाउट्स लिए गए लिए जाए तो आप इसी वीडियो के नीचे जो है कमेंट कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में आपके डाउट्स को मैं कवर कर लूंगी। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, सुरभि का डाउट है, मैम एडमिशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं एक बार बता देती तो उसको बनवा कर रेडी कर लेती। सुरभि, ये मैंने वीडियो एक या दो दिन पहले बनाई है कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए। सो प्लीज़ आप वीडियो वाले सेक्शन में वीडियो वाले सेक्शन में जाकर इस वीडियो को देख लीजिए, वहाँ पर मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। मैम स्टूडेंट गॉट टैलेंट का विनर कौन है? या very happy children day to all of you. Sorry मैं भूल गई विश करना। तो यहाँ पर जो चिल्ड्रन डे का विनर होगा, जो भी होगा उनको जो है अनाउंस कर दिया जाएगा। समरीन मैम मैं सेकेंड ईयर में हूँ, क्या मैं CUET PG दे सकता हूँ सिर्फ एक्सपीरियंस के हिसाब से? हाँ, अगर एक्सपीरियंस करना है कि पेपर कैसा आता है, क्या फील होता है, तो आप दे सकते हो, बट हाँ आप एडमिशन नहीं ले पाओगे because आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा नहीं है। बट ऐसे ही देख कर आना है, एग्जाम बैठ कर आना है तो आप वो दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैम मेरा एक डाउट है, अगर मैं सिर्फ COQP 11 की तैयारी कर रही हूँ तो मुझे कितने पेपर टेस्ट फिल करना होगा? COQP 11 की तैयारी कर रहे हो तो बच्चे आपको अपने COQP 11 ही भरना होगा। हाँ, आपको जो है कॉलेजेस ज़्यादा से ज़्यादा भरने होंगे कि आप किस किस यूनिवर्सिटी में COQP 11 से एडमिशन लेना चाहते हो, क्योंकि COQP 11 के थ्रू आप क्या कर रहे हो, आई थिंक आप LLB के लिए कर रहे हो प्रिपेयर, क्योंकि COQP 11 के थ्रू आपके अलग-अलग कोर्सेज में जो है एडमिशन हो जाते हैं। थोड़ा सा अमन, थोड़ा सा और इलेबोरेट करो इस डाउट को, तो मैं और बेटर तरीके से आपका सॉल्व कर पाऊंगी। वहीं पर मैम एंशिएंट का क्लास यूट्यूब पर क्यों नहीं आते हैं? एंशिएंट की क्लास बच्चे वो वाली सीरीज जो है फिनिश हो गई है, हम बाकी चीज़ें जो आपके लिए लेकर आएंगे हिस्ट्री से रिलेटेड। ठीक है दिव्यांशी, तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आ गई। अच्छा, चिल्ड्रंस डे है तो चिल्ड्रंस डे पर आपको तोहफा देना तो बनता ही है, तो हम सब जो है आपके लिए चिल्ड्रंस डे पे डिस्काउंट लेकर आए हैं बच्चे। अगर आपको उसको डिस्काउंट को अवेल करना है, 37% का डिस्काउंट चल रहा है, तो जब भी आप कोर्स परचेज करते हो तो वहाँ पर आपको कूपन कोड अप्लाई करना पड़ता है, जिससे आप इस मैक्सिमम डिस्काउंट का फ़ायदा उठा पाओ। तो आप मेरा कूपन कोड आशी ट्वेंटी जो है यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। इस कूपन कोड को लगाने के बाद चाहे आप टेस्ट सीरीज लीजिए, कोई भी बैच लीजिए, कोई भी बुक्स लीजिए, तो आपको वो मिनिमम प्राइस में जितना मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा है वो उसमें जो आपको मिल जाएगा। सो यहाँ पर आप सारे बैचेस को चेकआउट कर सकते हो। तो मैंने कुछ बैचेस की यहाँ पे फोटो लगाई है, आप बाकी बैचेस को भी देख सकते हैं। वहीं पर कोई गाइडेंस चाहिए आपको या फिर बैच रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप मुझे जो है ईमेल भी कर सकते हैं Aashi dot Sharma at the rate Adda247 dot com पे। तो आई होप आपको आज की वीडियो जो अच्छी लगी होगी, सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। तब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में इस वार्तालाप सीरीज में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ध्यान रखिए। Take care, tata, bye bye.